क्या आपने thor वन की ये चीज नोटिस की है कि जब ओडिन मिनोरिया पे एंटाई में लगा के धरती पे भेज देता है और जब मिनोरिया धरती पे गिरता है तो उसके आजू बाजू कांच के टुकड़े होते हैं। पता है क्यों? क्योंकि मिनोरिया इतना गर्म था कि मिट्टी के संपर्क में आते ही वो ग्लासेस में बदल गया। आपको ये पता ही होगा कि मिट्टी को अगर तीन हजार नब्बे डिग्री तक गर्म करे तो मिट्टी पिघल जाती है और ग्लासेस में बदल जाती है।
भाई आपका नॉलेज तो कमाल का है भाई।